अगर आप भी Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं लेकिन आप Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे क्योंकि अभी तक कोई भी नया Sovereign Gold Bond का इशू नहीं आया है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको कंप्लीट डिटेल्स यहाँ समझ में आ सके कि कैसे आप बिना न्यू इशू के Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको ये RBI की वेबसाइट पर लेके आया हूँ, क्योंकि sovereign gold bonds RBI issue करती है इसलिए RBI बेस्ट सोर्स हो जाता है Sovereign Gold Bond के बारे में जानने के लिए। तो यहाँ पर जैसे हम RBI के वेबसाइट पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो लास्ट नोटिफिकेशन आया था वो वो अक्टूबर 9 2020 का आया था। इस नोटिफिकेशन में बताया गया था कि कब कब Sovereign Gold Bond के इशूस आएंगे। तो जैसे मैं आपके साथ ये नोटिफिकेशन शेयर कर रहा हूँ, तो यहाँ पर जैसे हम Sovereign Gold Bond के नोटिफिकेशन को देखें तो यहाँ पर टोटल छः सीरीज के बारे में बताया गया था। सीरीज सात से लेकर सीरीज बारह तक के डेट्स हमारे सामने हैं। तो इसके हिसाब से जो लास्ट सीरीज आया था सीरीज बारह दो हज़ार बीस इक्कीस का, वो आया था मार्च एक से मार्च पाँच के लिए और इसका डेट ऑफ इंश्योरेंस था मार्च नौ दो हज़ार इक्कीस। ये जैसे सीरीज बारह का जो डिटेल्स है वो यहाँ पर है। जैसे सीरीज बारह का जो इशू प्राइस था वो चार हज़ार छः सौ बासठ रुपये का था और यहाँ पर अगर आप ऑनलाइन मीडियम से पेमेंट करते तो आपको पचास रुपये का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता। अब जैसे यहाँ पर ये तो हो गई बात प्रीवियस इशू की। अब आज जैसे हो गया तीन मई 2021, यानी कि दो महीने बीत चुके हैं लेकिन अभी तक कोई भी न्यू Sovereign Gold Bond का इशू का नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो अगर यहाँ पर आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हो तो आपके पास एक और तरीका है इन्वेस्ट करने का, और ये तरीका हो जाता है secondary market से इन्वेस्ट करने का। यहाँ पर जैसे मैं आपको शो करता हूँ एनएसई के वेबसाइट पे, यहाँ पर जैसे एनएसई के वेबसाइट पर आना, मार्केट डेटा में आना, इक्विटी एंड एसएमई में आना, फिर इक्विटी एंड एसएमई में आने के बाद आपको Sovereign Gold Bond सिलेक्ट करना है। तो ऐसे जब आप सिलेक्ट करके आते हो तो आपके पास ये शो हो जाएगा complete data sovereign gold bonds का। जैसे कि अभी तक टोटल 49 सीरीज आ चुके हैं Sovereign Gold Bonds के, और ये जो 49 सीरीज जो आए हैं वो सारे के सारे लिस्टेड है secondary market में, यानी कि बीएसई और एनएसई के वेबसाइट पर। यहाँ पर हम secondary market के रूट से भी Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर कोई न्यू इशू ना आता हो तब। तो जैसे अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, दो महीने हो गए हैं और आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है Sovereign Gold Bond में इन्वेस्ट करने का, तो आप इस रूट को यूज कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। अब जैसे यहाँ से अगर आप इन्वेस्ट करते हो secondary market के रूट से तो आपको कुछ बातें जान लेनी चाहिए। जैसे कि हर एक SGB का अपना फेस वैल्यू अमाउंट है, प्लस हर एक SGB का अपना एक रिडम्पशन डेट है यानी कि मैच्योरिटी डेट है, और हर एक SGB का अपना इंटरेस्ट पेमेंट डेट है। यहाँ पर ये सब चीज़ों को देखकर आपको किसी भी SGB में इन्वेस्ट करना है। अब जैसे मार्केट में टोटल उनचास सीरीज के SGB लिस्टेड है, तो यहाँ पर कुछ SGB का हो सकता है फेस वैल्यू अमाउंट ज़्यादा हो, जिसकी वजह से हो सकता है वहाँ पर जो इंटरेस्ट पेमेंट अमाउंट हो वो भी ज़्यादा हो। अब ये तो हो गए कुछ बेसिक डिटेल्स, लेकिन जब लोग secondary market से SGB खरीदने जाते हैं तो लोगों के दिमाग में कई सारे डाउट्स आते हैं, जैसे कि वो SGB खरीद रहे हैं तो उनको इंटरेस्ट पेमेंट होगा कि नहीं, फिर रिडम्पशन कब होगा और टैक्सेशन के रिलेटेड डाउट्स आते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ इंटरेस्ट पेमेंट के बारे में। यहाँ पर अगर आप SGB खरीदते हो और इंटरेस्ट पेमेंट वाले डेट में आपके डीमेट अकाउंट में SGB अगर होता है तो आपको इंटरेस्ट ज़रूर मिलेगा और वो इंटरेस्ट जो मिलेगा वो आपके डीमेट अकाउंट से लिंक्ड जो बैंक अकाउंट है उस अकाउंट में मिलेगा, ठीक डिविडेंड इनकम की तरह। अब जैसे दूसरा डाउट आता है कि यहाँ पर हमारा रिडम्पशन डेट क्या होगा, तो यहाँ पर जो आपका रिडम्पशन डेट होगा वो डिपेंड करेगा आपके SGB सीरीज पर। जैसे मान लेते हैं आप अगस्त 28 वाले सीरीज को बाई कर रहे हैं तो इसका जो रिडम्पशन डेट होगा वो अगस्त 2028 में होगा, तो इस हिसाब से यहाँ पर रिडम्पशन डेट अगस्त 28 हो जाता है। तीसरा डाउट यहाँ पर आता है कि आपका इंटरेस्ट अमाउंट किस अमाउंट पे कैलकुलेट होगा। अब यहाँ पर इंटरेस्ट अमाउंट जो कैलकुलेशन होगा वो आपके SGB के फेस वैल्यू अमाउंट पे होगा। जैसे एग्जाम्पल में मैं आपको ये अगस्त 28 वाला सीरीज दिखा रहा हूँ, यहाँ पर इसका फेस वैल्यू अमाउंट पाँच हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये है, तो यहाँ पर जो इंटरेस्ट कैलकुलेशन होगा वो 2.5% का पाँच हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये पे कैलकुलेट होगा, ना कि आपके बाइंग प्राइस पे। अब यहाँ पर लास्ट डाउट की बात करते हैं जो कि टैक्सेशन से रिलेटेड है। जैसे अगर आप यहाँ पर इन्वेस्ट करते हो और आपका SGB ऑटोमेटिक रिडीम होता है तो आपको यहाँ पर कोई भी टैक्सेशन नहीं देना पड़ेगा। जैसे मान लेते हैं आप इस SGB में इन्वेस्ट कर रहे हैं पाँच हज़ार रुपये के हिसाब से और आठ सालों बाद यानी कि 2028 में ये रिडीम होता है दस हज़ार रुपये पे, तो यहाँ पर जो पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस होगा उस पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इस SGB को खरीदते हैं कहीं से भी, मार्केट से या फिर न्यू इशू से, और आप पहले ही सेल कर देते हैं, यानी कि रिडम्पशन से पहले आप किसी थर्ड पर्सन को या फिर secondary market में सेल कर देते हैं, तो यहाँ पर जो डिफरेंस आएगा आपके बाइंग प्राइस और सेलिंग प्राइस में, उस अमाउंट पर आपको टैक्सेशन देना पड़ेगा as per capital gain rules. तो ये सब डाउट्स तो मैंने आपका क्लियर कर दिया। अब यहाँ पर एक इशू है, जैसे अगर आप एनएसई के वेबसाइट पर देखते हो तो यहाँ पर फेस वैल्यू अमाउंट तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन इसका इंटरेस्ट पेमेंट डेट कब है और रिडम्पशन डेट कब है ये सब डिटेल्स आपको यहाँ पर नहीं पता चलेगा। तो इसके लिए मैं आपको अपना वेबसाइट पहली बार रेफर कर रहा हूँ चेक करने के लिए। तो जैसे आपको आना है इस वेबसाइट पे Moneyseth डॉट कॉम, इस पर जब आप आते हो तो यहाँ पर आकर आपको बॉन्ड्स वाले सेगमेंट में आना है, ठीक है। इसमें आप जब आ जाते हो तो यहाँ पर सिंपली gold bonds को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जैसे मान लेते हैं आप SGB अप्रैल 28 वाले को बाई करना चाह रहे हो तो इसका नाम आपको कॉपी करना और यहाँ पर आकर सिंपली पेस्ट कर देना। तो ऐसे जब आप पेस्ट कर दोगे तो आपको सीरीज़ से रिलेटेड सारे डिटेल्स पता चल जाएंगे, जैसे कि फेस वैल्यू अमाउंट, इस सीरीज़ का नाम क्या है वो, यहाँ पर नंबर ऑफ यूनिट कितने इशू किए गए वो डिटेल पता चल जाएगा, ISIN कोड पता चल जाएगा, NSE पर इस SGB का नाम क्या है वो पता चल जाएगा, BSE पर इस SGB का नाम क्या है वो पता चल जाएगा, इंटरेस्ट रेट पता चल जाएगा जो कि 2.5% है, मैच्योरिटी डेट पता चल जाएगा 28 अप्रैल 2028, इंटरेस्ट पेमेंट कितना होगा वो भी आपको पता चल जाएगा, जैसे हाफ ईयरली कितना पेमेंट हो रहा है और ईयरली कितना पेमेंट हो रहा है। साथ में यहाँ पर जो इंटरेस्ट पेमेंट डेट होगा वो हर छः महीने पर होगा। तो यहाँ पर जैसे 28 अप्रैल 2028 है तो पहला तो एक इंटरेस्ट पेमेंट होगा वो 28 अप्रैल को हर साल होगा 2028 तक, और जो दूसरा इंटरेस्ट पेमेंट होगा वो हर छः महीने बाद होगा। जैसे कि अप्रैल से लेकर छः महीने आप कैलकुलेट कर लो, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, यानी कि 28 अक्टूबर को फिर नेक्स्ट इंटरेस्ट पेमेंट होगा वो पे, और वो इंटरेस्ट अमाउंट रहेगा 57.99 रुपीज़। तो इस तरीके से आप इस वेबसाइट को रिफ़र करके अपने SGB के बारे में जान सकते हैं। तो जैसे अब यहाँ पर जो बेस्ट SGB हो जाते हैं मार्केट से ख़रीदने के लिए, वो लास्ट जो 12 SGB issue किए गए हैं वो हो जाते हैं। अब मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो लास्ट 12 सीरीज आया है उन सब का फेस वैल्यू अमाउंट सबसे ज़्यादा है जितने भी अदर SGB है मार्केट में। तो जैसे मैं आपको एग्जांपल में दिखा भी देता हूँ, यहाँ पर आप देखो जो 12 सीरीज का SGB आया था उसका फेस वैल्यू अमाउंट चार हज़ार छः सौ बासठ रुपये पर ग्राम है। इसी हिसाब से जितने भी SGB series issue किए गए हैं उन सब का फेस वैल्यू अमाउंट 4500 से ज़्यादा है। जैसे कि SGB अप्रैल वाले सीरीज का फेस वैल्यू अमाउंट चार हज़ार छः सौ उनचालीस है और इसी तरह से हर एक SGB का फेस वैल्यू अमाउंट 4500 से ज़्यादा है। अब इसमें इन्वेस्ट करने से क्या फ़ायदा होगा कि आपका इंटरेस्ट अमाउंट ज़्यादा जनरेट होगा। अब जैसे यहाँ पर अगर आप बाई करते हो इन सब सीरीज़ के SGBs को मार्केट से, तो आपके पास एक डीमेट अकाउंट होना ज़रूरी है, जैसे कि अपस्टॉक्स या फिर ज़ेरोधा के साथ। तो अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है अपस्टॉक्स या फिर ज़ेरोधा के साथ, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर हर एक SGB का अपना एक प्राइस है, जैसे कि मैं आपको NSE की वेबसाइट पर दिखाता हूँ। जैसे आप देखो SGB अप्रैल 28 का लास्ट ट्रेडेड प्राइस था 4705, फिर SGB अगस्त 28 पाँचवें सीरीज का लास्ट ट्रेडेड प्राइस था 4840। तो यहाँ पर बाई करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप एक बार IBGA के रेट्स को जरूर चेक कर लें, क्योंकि IBGA रेट्स ही सबसे ज़्यादा बेहतर वेबसाइट हो जाते हैं गोल्ड प्राइसेस को चेक करने के लिए।
तो यहाँ पर जैसे हमारा sovereign gold bond 99.9 परसेंट के प्योरिटी के साथ होता है, इसलिए हम इस वाले गोल्ड प्राइस को देख रहे हैं। तो एएम और पीएम जो हो जाता है ये सुबह और शाम का प्राइस हो गया। तो यहाँ पर हम पीएम को देखते हैं, ये लास्ट 30 अप्रैल का डेटा है। तो यहाँ पर जैसे देख पा रहे हैं पर 10 ग्राम का प्राइस छियालीस हज़ार सात सौ इक्यानवे रुपये है, यानी कि एक यूनिट का प्राइस हो जाता है फोर सिक्स सेवन नाइन। तो यहाँ पर जैसे आप चेक कर सकते हो कि कौन सा SGB इस अमाउंट के आसपास ट्रेड कर रहा है, और या फिर जो लास्ट के ट्वेल्व सीरीज है उन सब में से कौन सा SGB सबसे लोएस्ट प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, उसे आप सिंपली बाय कर सकते हैं secondary market से। तो ये तो हो गया सिंपल तरीका SGB बाय करने का, लेकिन एक और एडवांस तरीका भी है SGB बाय करने का, जैसे कि प्रीमियम को कैलकुलेट करके हम डिसाइड कर सकते हैं कौन सा SGB हमें ज़्यादा रिटर्न जनरेट करके देगा। तो जैसे मैं आपके साथ अपना एक एक्सेल सीट शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पर इस एक्सेल सीट में मैंने कंप्लीट डिटेल्स डाल के रखा है, जैसे कि I S I N code क्या है, एन एस सी पर नाम क्या है, बी एस सी पर नाम क्या है, इंटरेस्ट पेमेंट अमाउंट क्या है, ये सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पर डाल के रखे हुए हैं। अब यहाँ पर जैसे ये सिंबल और लास्ट ट्रेडेड प्राइस का डेटा है, तो यहाँ पर सिंपली क्या करना है, इस डेटा को इनपुट करना है। तो इस डेटा को इनपुट करने का बहुत ही सिंपल तरीका है, यहाँ पर से डाउनलोड करना है सी एस वी फाइल, फिर उस सी एस वी फाइल को डाउनलोड करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है। तो जैसे यहाँ पर सेव कर देना है सिंपली, फिर इसे खोलना है इस फाइल को, यहाँ से सिंपली सारे कॉलम्स को डिलीट कर देना है एल टी पी को छोड़कर। तो जैसे ये डिलीट हो गया, अब इसे हमें फिल्टर कर देना। अब फिल्टर करने के बाद सिंपली ए टू जेड करना है, और यहाँ पर जैसे मैंने ये एक्सेल शीट बनाया है, यहाँ पर भी सिंपली ए टू जेड करना है। फिर यहाँ पर क्या करना है कि हमें सिंपली इस वाले डेटा को कॉपी करके पेस्ट कर देना है। तो जैसे यहाँ पर आकर पेस्ट हम जब कर देते हैं तो ये हमारा डेटा अपडेटेड हो जाता है। तो यहाँ पर जैसे इस वाले कॉलम में मैंने डिटेल्स दिखाया कि कहाँ सबसे ज़्यादा एनुअलाइज्ड रिटर्न जनरेट हो रहा है। तो सिंपली इसे भी लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट हम जब कर देते हैं तो, तो हमें पता चल जाता है कि कौन से SGB को मार्केट से खरीदने से हमारा रिटर्न सबसे ज़्यादा जनरेट होगा। जैसे नॉर्मली किसी भी SGB में इन्वेस्ट करने से 2.5% का रिटर्न जनरेट हो रहा है, और यहाँ पर अगर हम SGB अक्टूबर 28 वाले सीरीज में इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा रिटर्न 2.84% का जनरेट होगा। तो अगर आप ये एक्सेल सीट खुद से बनाना चाहते हो तो आप वेबसाइट को रेफर करके बना सकते हो। अगर आप ये S G B Excel sheet मुझसे चाहते हो तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो।